जय हिंद। वीडियो का पार्ट पाँच है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के एडमिशन प्रोसेस चल रहे हैं यूजी, पीजी और पीएचडी के, और आपसे बात होने वाली है पीएचडी के होने वाले इंटरव्यू के संबंध में। और ये पांचवा वीडियो आप देख रहे हैं, जैसा कि आपको बताया गया है। पंद्रह से पच्चीस डिपार्टमेंट की सूचनाएं पहले से दी जा चुकी हैं उनके एंट्रेंस और इंटरव्यू के विषय में। आगे की जानकारी को लेकर उस वीडियो को देख लीजिएगा, लिंक आपको मिल जाएंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस वीडियो में आपको जो सूचनाएं मिलेंगी बड़ी मुश्किल से प्राप्त की गई हैं, क्योंकि वेबसाइट और डिपार्टमेंट की वेबसाइट के बीच के अंतर को सर्च करना जितना मुश्किल इस साल हो पा रहा है, शायद पिछले पाँच छः सालों से तो नहीं हो रहा था। कई कारण हो सकते हैं उसके, उस पर नहीं जाएंगे। जो सूचनाएं मिली हैं उसको आपको देने का हमारा काम है, क्योंकि समय बेहद कम आपको दिया गया है जो नोटिफिकेशन आपको बताने वाला हूँ। जो भी आपका डिपार्टमेंट है कमेंट करके बताइएगा, और आपका इंटरव्यू कौन सी डेट में है ये भी बताइएगा, और आपके पास भी कोई सूचनाएं हो तो शेयर करना शुरू करिए ताकि और बच्चों का नुकसान ना हो। एक अपील है आपसे कि सभी सूचनाएं आपको यूट्यूब पे से ही मिलेंगी, इस भ्रम में मत रहिएगा, नहीं तो आपका इंटरव्यू हो सकता है छूट जाए, क्योंकि अभी तक पंद्रह से ज़्यादा मेल आ चुके हैं मेरे पास जिन बच्चों का इंटरव्यू छूट चुका है, क्योंकि सूचनाएं सही समय पर उनको नहीं प्राप्त हुई। तो आपके पास भी यदि कोई सूचना है उसको शेयर करिए किसी भी माध्यम से, किसी प्लेटफॉर्म से, ताकि किसी बच्चे का साल और समय बर्बाद ना हो। तो पहली सूचना है department of physical education and sports science की तरफ से, ठीक है। जिन्होंने भी इस डिपार्टमेंट में अप्लाई किया है ध्यान से सुनिएगा कि अभी आप लोगों का इंटरव्यू का शेड्यूल नहीं आया है, अभी आप लोगों का इंटरव्यू का शेड्यूल नहीं आया है, बल्कि सूचना यह है कि आपके डिपार्टमेंट में पीएचडी की सीटें कितनी है, उसकी एक लिस्ट आई है, मैं आपको बता देता हूं। यदि आप एससी कैटेगरी से अप्लाई किए हैं तो आपको आठ सीट है, एसटी के लिए चार सीट है, ओबीसी कैटेगरी के लिए चौदह सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में पांच सीट हैं और जनरल कैटेगरी में बीस सीटें दी गई हैं, और टोटल इसमें इक्यावन सीट दी गई है। ठीक है, इंटरव्यू का शेड्यूल अभी नहीं आया है। लास्ट ईयर इंटरव्यू ऑफलाइन माध्यम से ही हुआ था, ठीक है, क्योंकि इक्कीस बाईस में कोई सीट नहीं आई थी। अगला नोटिफिकेशन है डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिस्टिक्स की तरफ से, सांख्यिकी डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिस्टिक्स की तरफ से अठारह जुलाई दो हज़ार बाईस, अठारह जुलाई दो हज़ार बाईस के बाद से इस वेबसाइट को या डिपार्टमेंट की वेबसाइट को अपडेट करने का समय नहीं है विश्वविद्यालय और डिपार्टमेंट के पास में, ध्यान रखिएगा। और जो नोटिफिकेशन आया है इस डिपार्टमेंट की तरफ से, जो कि दो दिसंबर दो हज़ार बाईस को आया है, उसके अनुसार बताया गया है कि इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस तक, सॉरी तेईस तक, इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिस्टिक्स में पीएचडी के जो इंटरव्यू हैं वो कंप्लीट कर लिए जाएंगे और साथ ही साथ भी आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। यानी कि जनवरी के महीने की किसी भी तारीख से आपका इंटरव्यू का शेड्यूल भी आ जाएगा और आपका एडमिशन भी कंप्लीट हो जाएगा। और इसमें यह भी लिख दिया गया है कि डीआरसी भी आपकी इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस से पहले हो जाएगी।
ये सूचना यही है, नोटिफिकेशन इसका भी आपको दे दिया जाएगा। अगला नोटिफिकेशन है डिपार्टमेंट ऑफ गृह विज्ञान की तरफ से, यानी कि इसको हम बोलते हैं होम साइंस। होम साइंस के बच्चे भी ध्यान से सुनेंगे कि आप लोगों के इंटरव्यू का शेड्यूल आया है और आप लोगों का इंटरव्यू का माध्यम है ऑफलाइन फिजिकल मोड पर, और आपके इंटरव्यू का वेन्यू है लेडी इरविन कॉलेज, जो कि नई दिल्ली में पड़ता है, जहां आपने नाम सुना होगा शिवाजी स्टेडियम का या कनॉट प्लेस का, उसके आसपास ये कॉलेज पड़ता है। वहां जाना है आपको और अपना इंटरव्यू देना है। इंटरव्यू की डेट है 28 और 29 दिसंबर 2022, समय है सुबह 9 बजे। ध्यान रखिएगा इस बात का। और इसमें लिस्ट दे दी गई है कि किस किस डिपार्टमेंट का इंटरव्यू है, इसका ध्यान रखिएगा। आप लोगों का इंटरव्यू फिजिकल मोड पे रखा गया है। लिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा मैं कि आप लोगों का किस दिन इंटरव्यू है, अठारह अट्ठाईस तारीख की शिफ्ट में और उनतीस तारीख की शिफ्ट में, ठीक है। नेट हो या जेआरएफ हो या आपने एंट्रेंस क्वालिफाई किया हो, सभी बच्चों का इंटरव्यू इसी डेट में रखा गया है डिपार्टमेंट ऑफ होम साइंस का। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। और सभी डिपार्टमेंट के बच्चे ध्यान से सुनेंगे कि आपका चाहे नेट क्वालिफाई है, चाहे जेआरएफ क्वालिफाई है, चाहे एमफिल है या कोई अदर एग्जामिनेशन पास किया है या एंट्रेंस क्वालिफाई है, इंटरव्यू एक साथ ही होंगे। डेट का फर्क हो सकता है, ऐसा नहीं है कि एक दिन एंट्रेंस क्वालिफाई एक दिन एग्जाम डेट का इंटरव्यू होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। एक और बात इसमें ये है कि होम साइंस के बच्चों के लिए कि अपना Synopsis वगैरह, एकेडमिक डॉक्यूमेंट वगैरह सभी को साथ लेकर जाएंगे और आपका चाहे कोई भी डिपार्टमेंट हो, सभी के बच्चों को, डिपार्टमेंट के बच्चों को एकेडमिक डॉक्यूमेंट साथ लेकर जाने हैं। कौन कौन से डॉक्यूमेंट हैं पिछले 3-4 वीडियो में कई बार रिपीट करके बता चुका हूं, दोबारा बताने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी आपको कोई डाउट हो, शंका हो, सवाल हो, समस्या हो, कमेंट करके पूछ लीजिएगा। अगला नोटिफिकेशन है डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत की तरफ से, क्योंकि अभी तक 2 नोटिफिकेशन आ चुके थे डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत के, लेकिन इंटरव्यू के विषय में जानकारी नहीं आई थी। अब इंटरव्यू को लेकर कंप्लीट शेड्यूल और सारी जानकारी आई है। पहली बात कि 3 जनवरी 2023 की डेट का ध्यान रखिएगा और समय है शाम 5 बजे का। ये डेट का आपको इसलिए ध्यान रखना है ताकि आप यूनिवर्सिटी के संस्कृत डिपार्टमेंट को ये बता सकें कि आप अपना इंटरव्यू ऑनलाइन माध्यम से देना चाहते हैं या फिर ऑफलाइन माध्यम से देना चाहते हैं, पहली बात। दूसरी बात कि जो लिस्ट आई है वेबसाइट पर इंटरव्यू के लिए बच्चों की, यदि उसमें आपका नाम नहीं आया है, आप एलिजिबल थे लेकिन आपका नाम उसमें नहीं आया है, आपने एंट्रेंस क्वालिफाई किया है फिर भी नाम नहीं आया, आप एग्जाम्प्टेड कैटेगरी में है तब भी नाम नहीं आया, अगर ऐसी कुछ आपके साथ परिस्थिति होती है तो आपको 3 जनवरी दो हज़ार बाईस तेईस शाम 5 बजे तक डिपार्टमेंट की ईमेल आईडी पर इसकी सूचना देनी है, या फिर फिजिकल मोड पर जाकर भी ये बता सकते हैं, लेकिन आपको प्रमाण देना होगा कि आप क्वालिफाई हैं इंटरव्यू के लिए।
या नहीं, इस बात का ध्यान रखिएगा। और डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत के बच्चों का इंटरव्यू रखा गया है 4 और 5 जनवरी 2022 सुबह 10 बजे से, ठीक है। 4 जनवरी को जिन बच्चों का इंटरव्यू है उसकी लिस्ट, और 4 जनवरी के साथ साथ 5 जनवरी को जिन बच्चों का इंटरव्यू है उसकी लिस्ट डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर मौजूद है, ड्यू की मेन वेबसाइट पर मौजूद है और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसकी सूचना दे दी गई है। अगला नोटिफिकेशन है, या कहें कि दो नोटिफिकेशन है इस डिपार्टमेंट की तरफ से, जिसका नाम है मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी। <clears throat> पहले बात करेंगे पहले नोटिफिकेशन की। 28 और 29 दिसंबर 2022 को आप लोगों का इंटरव्यू रखा गया है, पहली बात। दूसरी बात कि फिजिकल मोड पे यानी कि ऑफलाइन माध्यम से आप लोगों को इंटरव्यू देना है। तीसरी बात, 28 तारीख को दो शिफ्ट में इंटरव्यू है और 29 तारीख को एक शिफ्ट में इंटरव्यू रखा गया है सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग। तो अपना सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग आप अपना शिफ्ट को देख लीजिएगा और लिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एकेडमिक डॉक्यूमेंट, रिसर्च प्रपोजल आपको साथ लेकर जाना है। डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी के बच्चे थोड़ा समझेंगे ध्यान से कि आप हिंदी या अंग्रेजी किसी भी एक माध्यम में अपना Synopsis बनाकर लेकर जा सकते हैं और अपना इंटरव्यू भी आप हिंदी में या अंग्रेजी माध्यम में दे सकते हैं। एक और बात इसमें कही गई है विशेष रूप से कि जिन बच्चों का नाम इस लिस्ट में नहीं है, डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी के बच्चे, जिन बच्चों का नाम इस लिस्ट में नहीं है, अगर वो एंट्रेंस क्वालिफाई थे या फिर एग्जाम्प्टेड कैटेगरी में थे, तो उन बच्चों को ये कहा जाता है, दिए सूचना दी गई है कि डिपार्टमेंट के एचओडी की ईमेल आईडी पर इसकी सूचना देंगे कि आपका नाम नहीं आया है लेकिन आप क्वालिफाई थे या एग्जाम्प्टेड थे, और ये आपको बताना है 26 दिसंबर 2022 की डेट शाम 5 बजे तक। यदि आपका नाम लिस्ट में नहीं आया है लेकिन आप क्वालिफाई थे इंटरव्यू के लिए, तो आपको 5 बजे 26 दिसंबर तक एचओडी की ईमेल आईडी पर यह बताना है विथ प्रूफ के साथ में। एक और बात कि जिन बच्चों का भी <clears throat> एंट्रेंस क्वालिफाई हुआ है या एग्जाम्प्टेड कैटेगरी के आधार पर इंटरव्यू के लिए पहुंचे हैं डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी में, उन सभी बच्चों को अपना रिसर्च प्रपोजल और एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाकर लेकर जाना है। जो पावर पॉइंट बनाकर लेकर जाएंगे उसके अंदर आप मैक्सिमम 6 स्लाइड जरूर बनाइएगा टाइटल के साथ में, ठीक है। Synopsis भी लेकर जाना है और जो Synopsis है आपको उसकी 3 कॉपी कम से कम साथ में लेकर जानी है, ठीक है। ये नोटिफिकेशन था डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी के बच्चों के लिए। आप चलते हैं अगले डिपार्टमेंट की तरफ। अगला नोटिफिकेशन जो है उस डिपार्टमेंट के बच्चों की भी बात कर लेते हैं, जो कि है department of African studies. Department of African studies ये दिल्ली यूनिवर्सिटी के नॉर्थ कैंपस में फैकल्टी ऑफ सोशल साइंस के, के बिल्डिंग में पड़ता है। ग्राउंड फ्लोर पर ये डिपार्टमेंट है। इक्कीस, बीस तारीख की, उन्नीस तारीख की डेट में हमारा इस डिपार्टमेंट में जाना भी हुआ था, कुछ पर्सनल काम से गए थे। इस डिपार्टमेंट की तरफ से दो नोटिफिकेशन आए थे। एक नोटिफिकेशन आया था 13 दिसंबर को और एक नोटिफिकेशन आया है 21 दिसंबर को। दोनों की बात कर लेते हैं।
तेरह दिसंबर के नोटिफिकेशन के अनुसार कहा गया था कि 20 दिसंबर 2022 तक सभी क्वालिफाइड कैंडिडेट जो इंटरव्यू के लिए सुनिश्चित किए गए हैं सभी को अपना एकेडमिक डॉक्यूमेंट और रिसर्च प्रपोजल सबमिट करना था, लेकिन बहुत से बच्चे नहीं कर पाए होंगे सबमिट, तो उसी कंडीशन को देखते हुए रिसर्च प्रपोजल और एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स की सबमिट करने की डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है, जो कि अब है, और इसके बाद डेट को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। अगली डेट है 26 दिसंबर 2022। इस बात का ध्यान रखिएगा, इस डेट के बाद डेट को एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। और इंटरव्यू का शेड्यूल अभी नहीं आया है। इंटरव्यू का शेड्यूल 27 या 28 दिसंबर की डेट में या उसके बाद ही वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। और इसमें एक और बात कही गई कि जब आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, जब आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा डिपार्टमेंट ऑफ अफ्रीकन स्टडीज में, तो आपको सात कॉपी Synopsis की साथ में लेकर जानी होगी, ठीक है। एक और बात कि ऑफलाइन माध्यम से यानी कि फिजिकल मोड पे आपका इंटरव्यू होना है। नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो भी है, और नोटिफिकेशन में यदि कोई ईमेल आईडी, कोई फोन नंबर है, उसका यूज तभी करिएगा जब आपको कोई समस्या हो किसी प्रकार की इंफॉर्मेशन को सुनने में या समझने में। ये नोटिफिकेशन आए थे जो मैंने आपको बताए, और जितने भी नोटिफिकेशन है, किसी नोटिफिकेशन के डिपार्टमेंट की वेबसाइट, किसी नोटिफिकेशन की पर्सनल ईमेल आईडी जो भी मैं आपको दे रहा हूं, उसका मिसयूज मत करिएगा। बहुत ध्यान से मैं आपको बता रहा हूं इन बातों को, नहीं तो समस्याएं यूट्यूब को या मेरे चैनल को नहीं होगी, आप लोगों को हो सकती है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। और जिन डिपार्टमेंट का शेड्यूल नहीं आया है, मैंने पहले ही आपसे अपील की थी वीडियो के स्टार्टिंग में कि सारी सूचनाएं आपको यूट्यूब के किसी वीडियो से मिलेंगी, इस भ्रम में मत रहिएगा, नहीं तो आपका समय और माता पिता की उम्मीद और आपका पैसा थोड़ा सा वही बर्बाद हो जाएगा। इसीलिए आपका जो भी डिपार्टमेंट है उस डिपार्टमेंट की पर्सनल ईमेल, पर्सनल वेबसाइट पर सर्च कीजिए, गूगल में पता करिए, तभी हो सकता है आपको जानकारी इसमें पर मिल जाए। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए आपका म्यूजिक डिपार्टमेंट है, तो गूगल में या सर्च इंजन में टाइप कीजिए music dot D U dot A C dot in. फिर से बता दूं, अगर आपका म्यूजिक डिपार्टमेंट है तो लिखिएगा म्यूजिक, उसके बाद dot D U dot A C dot in. जैसे ही सर्च करेंगे वेबसाइट का नाम आ जाएगा वो टॉप थ्री में, उसमें जाएंगे, उसमें देखिए कोई नोटिफिकेशन आया है कि नहीं आया है। अब मान लीजिए आपका डिपार्टमेंट हिंदी है तो Hindu Hindi dot D U dot A C dot in ऐसे करके आप लोग सर्च करिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। आपका जो भी डिपार्टमेंट है सबसे पहले उसका नाम लिखिए, उसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी लिखिए, उसके बाद पीएचडी 2022 लिखिए, नोटिफिकेशन आ जाएंगे, वेबसाइट खुल जाएगी, उसमें देख लीजिए, क्योंकि सभी जानकारी ड्यू की मुख्य वेबसाइट पर नहीं आ रही है, या लेट से आ रही है या लेट से अपलोड की जा रही है, नहीं तो समस्याएं आपको हो सकती हैं। और हिस्ट्री डिपार्टमेंट के बच्चे ध्यान से सुनेंगे, डिपार्टमेंट की तरफ से फिजिकल मोड पे कहा जा रहा है कि नोटिफिकेशन वेबसाइट पर ही आएगा, लेकिन कुछ लोगों ने ईमेल के माध्यम से और फ़ोन कॉल के माध्यम से बताया है कि Synopsis और Document को Submit करने की डेट निकल चुकी है। किसकी बात सही है, किसकी बात गलत है, मुझे भी नहीं पता है। यदि आपके पास भी कोई जानकारी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपका इंटरव्यू कौन से डिपार्टमेंट में है ये भी बताइएगा। और कुछ लोगों के Synopsis आए हैं मेरे पास, शाम तक वेरीफाई हो जाएंगे, और जो अगर ज़रूरत लगेगी तो आपसे फ़ोन कॉल से बात भी कर ली जाएगी। आपने अपना समय दिया, तेरह मिनट का इंटरनेट का डेटा दिया, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अपना, अपनों का, परिवार का, प्रकृति का, पुस्तकों का ख्याल रखिएगा और सूचनाओं का लेन देन जारी रखिए। और जनवरी में कुछ नया मिलेगा आपको, जिसका संबंध एंट्रेंस, इंटरव्यू, एडमिशन से नहीं होने वाला है, पढ़ाई लिखाई से होने वाला है। और ये सूचनाएं मुझे आप ही देंगे और सूचनाओं को सार्वजनिक मंच पर प्रस्तुत करने का रिस्क या जिम्मेदारी मैं ले लूंगा। जो होगा मिल बांट के उसको बर्दाश्त करेंगे और झेल लेंगे। सलाम।